Malti Joshi की kahani Faasle। Hanuman Chalisa पढ़ रहा था, केशव ने हंसते हुए कहा, पर जैसे ही उसकी नज़र पत्नी के चेहरे पर पड़ी उसकी हंसी गायब हो गई। वह क्या कहकर इतनी जोर से चीखी थी जैसे सांप पर पांव पड़ गया हो। उसके बाद आधे घंटे तक वो धुआंधार बोलती ही रही। दादी के पल्ले कुछ नहीं पड़ा, बस इतना भर समझ में आया कि दुनिया चांद पर जा रही है और हमारे यहाँ देखो हनुमान चालीसा पढ़ा जा रहा है। उनकी समझ में ये नहीं आया कि हनुमान चालीसा पढ़ने से ऐसा क्या अनर्थ हो गया। बच्चा दिन भर इलू इलू गाता है तो इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो कूल्हे मटकाकर ओए ओए डांस करता है तो ये निहाल हो जाते हैं। पर बच्चे ने जरा सा भगवान का नाम ले दिया तो जैसे आसमान फट पड़ा। दोस्तों, पूरी कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल पर आएँ और प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी करें।